हाय एवरीवन, अस्सलाम वालेकुम। कैसे हैं आप सब? उम्मीद करती हूँ आप लोग बिल्कुल ठीक होंगे, खैरियत से होंगे और मज़े में होंगे। तो फ्रेंड्स, आज का vlog थोड़ा सा अलग होने वाला है। आज मैं आप लोगों के साथ कुछ winter self care tips share करने वाली हूँ। Winter आ चुका है तो ऐसे में हमारा hair, skin और हेल्थ का केयर करना बहुत ज़रूरी होता है। तो इसके लिए कुछ tips मैं आपके साथ शेयर करूँगी। तो चलिए, फर्स्ट टिप है वो है अपने आप को hydrate रखना। इसके लिए आपको ढेर सारा पानी पीना होगा और वो भी वार्म वाटर। तो गर्म पानी को आप थर्मस में रख लीजिए गर्म करके, क्योंकि बार बार गर्म करने से बचेंगे और इससे पानी उतना पी सकेंगे जितना पीना चाहिए, और अपने आसपास ही रखें। सुबह उठ कर के मॉर्निंग में हर्बल टी तो ज़रूर लीजिए, इसे भूलिएगा मत, स्किप मत कीजिएगा सुबह में। और रात में सोने से पहले आप हल्दी वाला दूध ज़रूर पीजिए ठंडी के मौसम में। और फ्रेंड्स, Winter में बीमार होने के भी चांसेस बहुत ज़्यादा होते हैं, तो उससे बचने के लिए हमें क्या करना होगा, बस इतना करना है कि सीजनली जो सब्जियां जो मिलते हैं Winter के में, उसे आपको खूब खाना है। और कच्चा खाइए, सैलेड बना करके या पका कर खाइए, जिस भी हालत में खाना है लेकिन खाना है। तो फ्रेंड्स, मुझे आदत हो गई है, थर्टी वन डेज़ चैलेंज मैंने जब से किया है, आदत हो गई है कच्चे सब्जियों को खाने का सैलेड बनाकर। लेकिन अगर आपसे नहीं खा पाते हैं आप, तो आप पका कर खाएं, लेकिन खाएं ज़रूर। तो ये सब सब्जियों को खाने से ना आपका इम्यून सिस्टम जो है स्ट्रांग हो, होगा और बीमार पड़ने के चांसेस बहुत कम हो जाएंगे। तो फ्रेंड्स, self care में पहला फोकस होना चाहिए इंटरनल रूटीन का, तो वो तो हो गया, वो जो कि बहुत ज़रूरी था। तो चलिए आगे बढ़ते हैं। तो सबसे पहले तो hair केयर कर लेते हैं, क्योंकि आजकल जो ठंडी का मौसम है ना, तो इसमें डैंड्रफ होने के चांसेस बहुत ज़्यादा होते हैं। तो उसके लिए ये वाला hair pack बहुत ही अच्छा है। सबसे पहले तीन बड़ा चम्मच जो है दही लेना है, फिर हनी लेना है एक बड़ा चम्मच, उसी चम्मच से ये ऑलिव ऑयल लिया है मैंने, आप कोई भी तेल ले सकते हैं। उसके बाद फिर थोड़ा सा इसमें नींबू का रस डाल दीजिए और इसे अच्छी तरह से मिक्स कर लेना है। उसे उसके बाद जो है अपने स्कैल्प पे लगा लेना है। और अगर बच जाए ये पैक तो फिर आप अपने बालों में भी लगा लीजिए, एंड में भी लगा लीजिए। तो चलिए इसे अच्छी तरह से लगा करके मसाज कर लीजिएगा। तो फ्रेंड्स, इससे बहुत ही फ़ायदे हैं। ये दही जो है ना, और शाइन लाता है बालों में, और नींबू का तो इतना ज़्यादा फ़ायदा है, नींबू से आपका डैंड्रफ तो एकदम से छूमंतर हो जाएगा। तो बस इसे अच्छी तरह से मसाज कर लीजिए और फिर ये जो है शावर कैप है, इसे आप अपने hair पे कवर कर लीजिए। तो चलिए आधे घंटे तक ये सर में ये जो है पैक लगा रहेगा और उसके बाद अपना दूसरा केयर कर लेते हैं। तो सबसे पहले hair रिमूवर कर, काम करना है।
तो यहाँ पे मैं अपर लिप पे हेयर रिमूव कर रही हूँ और उसके बाद फिर इसी से आईब्रोज़ भी बना लेती हूँ। तो फ्रेंड्स, threading तो मुझे खुद से करने नहीं आती है और ये सबसे बेस्ट लगता है मुझे, बहुत ही ईज़िली मतलब हेयर रिमूव हो जाता है इससे और बार बार पार्लर जाने से बच जाती हूँ। अब यहाँ पे मैं बॉडी स्क्रब तैयार कर लेती हूँ। तो डेढ़ चम्मच कॉफ़ी लेना है, दो चम्मच पीसा हुआ चीनी लेना है, एक चम्मच ऑलिव ऑयल या कोकोनट ऑयल या कोई भी ऑयल ले लीजिए और उसके बाद जो है ये हनी लेना है एक चम्मच और इन सभी को मिला लेना है। तो फ्रेंड्स, आपको बॉडी, पूरे बॉडी पे लगाना है तो आप और ज़्यादा स्क्रब बना सकते हैं। मैं यहाँ पे हाथ में, पैर में और फेस पे भी यही लगाऊंगी। तो पहले हाथ पैर जहाँ जहाँ भी स्क्रब करना है ना उसे धो लेना है, शैम्पू कर ले या साबुन से धो ले, तो उसे धो लीजिए, साफ़ कर लीजिए। उसके बाद फिर जो है स्क्रब लगाना है। तो आराम से इसे लगाना है और चीनी दरदरा पिसा हुआ है इसमें मिलाना है फ्रेंड। तो फ्रेंड्स, ये कॉफ़ी स्क्रब जो है ना मैं हमेशा यही यूज़ करती हूँ क्योंकि इसके रिज़ल्ट जो है ना बहुत अच्छे मिलते हैं, तो इसलिए मुझे ये बहुत पसंद है। तो हल्के हल्के दो मिनट तक इस तरह से रब करना है और फिर इसे धो लेना है। इसी तरह से पैर में भी लगा लीजिए, जहाँ जहाँ भी बॉडी में लगाना है वहाँ पे लगा लीजिए। तो फ्रेंड्स, लगाने के बाद बिल्कुल सॉफ्ट हो जाता है, आप इसे ज़रूर ट्राई कीजिएगा। बॉडी स्क्रब करते करते आधे घंटे हो गए थे तो मैं चली गई थी नहाने और अपना हेयर मास्क जो है मैंने धो लिया है, नहा कर आ गई हूँ। तो फ्रेंड्स, मैं अब फेस का स्क्रब करूँगी और कॉफ़ी का जो मैंने तैयार किया था स्क्रब उसी से करना है। और लिप का भी आप एक मिनट तक स्क्रब कीजिए और उसके बाद फिर फेस को धो लीजिए नॉर्मल पानी से। तो ये फर्स्ट स्टेप है फेस केयर का जो कि बहुत ही ज़रूरी है। और उसके बाद दूसरा जो है ना फ्रेंड्स, ये बहुत ही इम्पोर्टेंट है। तो स्टीम लेना, गर्म पानी कर लीजिए और इस तरह से टॉवेल डाल करके और स्टीम ले लीजिए। और अगर आपके पास स्टीमर है तो और इजी है, बहुत ही अच्छा है, लेकिन अगर नहीं है तो इस तरह से ले सकते हैं। और इसके बाद जो आप फेस पैक लगाएंगे ना तो बहुत ही ज़्यादा असर करेगा। तो सबसे पहले फेस पैक तैयार करने के लिए आपको थोड़ा सा यहाँ पे केला लेना है पका हुआ और इसमें आधी छोटी चम्मच हनी डाल देना है, शहद। तो फ्रेंड्स, यहाँ पे मैं ट्रांसफ़र कर रही हूँ दूसरे प्लेट में क्योंकि उसमें ऐसे मतलब मैश नहीं हो पा रहा था। और शहद डालने के बाद फिर आधी छोटी चम्मच ये मैंने डाला है दही और इस इन तीनों चीज़ों को जो है अच्छे से इस तरह से मैश कर लेना है फॉक से या किसी भी चीज़ से आप मिला लीजिए और इसे आप अपने फेस पे लगा लीजिए। लगा करके दस मिनट तक छोड़ देना है। तो फ्रेंड्स, मैं आपको यहाँ पे बताना चाहती हूँ कि ये तीन स्टेप बहुत ज़रूरी है। मतलब स्क्रब करना फेस का, जिससे डेड स्किन जो है वो निकल जाता है, और स्टीम लेना, इससे स्टीम लेने से आपका जो पोर्स है फेस का वो खुल जाता है। उसके बाद पैक लगाएंगे ना तो बहुत ही फ़ायदा करेगा, असर दिखेगा।
तो फेस पैक लगा करके दस मिनट टाइम था तो उस बीच मैंने अपने बॉडी का मसाज किया, हाथ पैर पूरे बॉडी में। उसके बाद मैंने धो लिया है अपने फेस को। उसके बाद मैं लगा रही हूँ यहाँ पे टोनर, जो कि रोज़ वाटर है। तो इसे लगा करके इस तरह से सूखने देना है। जब सूख जाएगा तो फिर मॉइस्चराइज़र लगाना है। ये निविया का मॉइस्चराइज़र है, आप कोई भी मॉइस्चराइज़र लगा सकते हैं जो आपके ऊपर सूट करता है। तो बस इसे लगा लेना है, अच्छी तरह से मसाज कर लेना है फेस को। और उसके बाद फिर सनस्क्रीन की बारी आती है, तो वो भूलिएगा मत, वो बहुत ज़रूरी है। फ्रेंड्स, इससे पहले भी मैंने एक वीडियो में शेयर किया था आपके साथ सनस्क्रीन कि कौन सा मैं यूज़ करती हूँ। तो ये मामाअर्थ का सनस्क्रीन, और इसे लगाना बहुत ज़रूरी है, ठंडी के मौसम हो या गर्मी के मौसम हो, आप तो जानते ही हैं। सिर्फ सनलाइट से ही बचने के लिए ये नहीं लगाया जाता है, जैसे कि धूल हो गया, डस्ट हो गया, और उसके अलावा किचन में हम लोग बहुत ज़्यादा टाइम स्पेंड करते हैं <laughs> तो टाइम किचन में जब रहते हैं तो ऑयल इतना ज़्यादा उड़ता है, खाना पीना बनाते हैं तो, तो उससे बचने के लिए ना ये सनस्क्रीन बहुत ज़रूरी है। और लास्ट में आता है अपना लिप, तो इसका केयर करना बहुत ज़रूरी है। ठंडी के मौसम में ना ये सूखा सूखा हो जाता है, ब्लैक हो जाता है, एकदम रूखा सूखा हो जाता है। तो फ्रेंड, इसमें स्क्रब करना बहुत ज़रूरी है, हफ्ते में दो बार ज़रूर कीजिए और इसमें लिप बाम लगाते रहिए। मैं तो लिप बाम की जगह पे लगाती हूँ वैसलीन, जो कि बहुत ही सॉफ्ट रखता है। यहाँ पे मैं बना रही हूँ हेयर सीरम, तो ये होममेड मैं घर पे ही बना कर रखती हूँ। तो रोज़ वाटर लेना है और एक विटामिन ई का कैप्सूल लेना है और एक चम्मच यहाँ पे एलोवेरा लेना है। और ये बॉटल देख रहे हैं ना, इसका हाफ रोज़ वाटर है इसमें। तो सब कुछ डालने के बाद जो है इसे अच्छे से शेक कर लेना है, मिला लेना है और उसके बाद फिर बालों पे स्प्रे कर लीजिए। बहुत ही अच्छा ये सीरम है घर का बना हुआ। तो फ्रेंड्स, हेयर वॉश करने के बाद वहीं पे काम ख़त्म नहीं हो जाता है, अभी काम बाकी है, तो आपको यहाँ पे सीरम लगाना बहुत ज़रूरी है। बाल डैमेज होने का मेन वजह तो यही होता है कि बाल तो वॉश कर लेते हैं और उसके बाद सीरम लगाते ही नहीं हैं, तो इससे बाल डैमेज होने के चांसेस बहुत ज़्यादा होते हैं। ठंडी के मौसम में हाथ और पैर को इग्नोर बिल्कुल मत कीजिएगा, क्योंकि रूखा सूखा यही दो चीज़ ज़्यादा होता है, क्योंकि हम लोग काम इतना करते हैं तो हाथ और पैर दोनों का ख्याल रखना बहुत ज़रूरी है। मैं लगाती हूँ ये वैसलीन, अगर ज़्यादा एड़ी फटा है तो आप बोरोलिन लगाइए, बहुत ही असरदार होता है। और उसके बाद सॉक्स पहन लीजिए, और ऐसे भी ठंडी का मौसम है तो सॉक्स तो पहनते ही है। तो फ्रेंड्स चलिए, उम्मीद है ये विंटर केयर वीडियो आपको ज़रूर पसंद आई होगी। पसंद आई हो तो वीडियो को लाइक ज़रूर कीजिएगा और मेरे चैनल पे जो पहली बार आए हैं प्लीज़ सब्सक्राइब कर लीजिए। जिन्होंने कर लिया उन फ्रेंड्स को तहे दिल से शुक्रिया। मिलते हैं नेक्स्ट vlog में, तब तक अपना ढेर सारा ख्याल रखें, हमें भी दुआओं में याद रखें। अल्लाह हाफिज़।